हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 5 वेरिएबल के मैप की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी तक हमने 4 वेरिएबल के मैप, 3 वेरिएबल के मैप पढ़े, अब हम पढ़ेंगे 5 वेरिएबल के मैप। ये आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन b.Tech में ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल एग्जाम में, ठीक है। और 6 वेरिएबल के मैप भी होते हैं, तो मैं यहाँ पर 5 वेरिएबल के मैप बताऊंगा। नेक्स्ट वीडियो में 6 वेरिएबल के मैप आपको बताऊंगा। मैं कौन कौन से वेरिएबल ले रहा हूँ, एक्स वाई डब्ल्यू जेड और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ पी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सेम आपका जिस तरह से यहाँ बना है लेफ्ट हैंड साइड, उसी तरह राइट हैंड साइड भी बनेगा, लेकिन यहाँ पर जो नंबर्स होंगे वो आपके चेंज हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर 0 लिखा है तो 0 1 3 नहीं, ये सब नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पर नंबरिंग किस तरह से होगी, यहाँ 10 15 तक यहाँ होगी तो यहाँ पर होगी 16, ठीक है। ये 16 होगा आपका, ये 17 होगा, ये 18 होगा, ये 19 होगा, ये 20 होगा, ये 21, ये 22, फिर 23, फिर यहाँ पर होगा नीचे 24, यहाँ पर आएगा आपका 25, ठीक है, यहाँ पर आएगा आपका 26, यहाँ पर आएगा आपका 27, यहाँ पर आएगा आपका 28, यहाँ पर आएगा 29, यहाँ पर आएगा 30 और यहाँ पर आएगा 31। और यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर एक्स वाई लिया है, यहाँ वाई जेड लिया है, यहाँ एक्स वाई लिया है, यहाँ वाई जेड लिया है, सेम बनेगा, बस नंबर चेंज हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा देखिए, यहाँ पर होगा ये पी का कॉम्प्लीमेंट और यहाँ पर होगा पी, ठीक है। यहाँ पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ ये 0 होगी और यहाँ क्या होगी, पी की वैल्यू 1 होगी, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए अगर यहाँ पर इसमें इस तरह से क्वेश्चन आपका आता है, सबमिशन का साइन, ये आपसे कह रहा है 13 पे वैल्यू है, 9 पे है, 0 पे है, 4 पे है, ठीक है, मैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं लिख रहा हूँ, 2 पे है, 6 पे है और आपका 21 पे है, 23 पे है, 29 पे है, 31 पे है और 25 पे है, ठीक है। इन जगह आपके 1 है। आपको इसको सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, तो देखिए सबसे पहले आप सिंपली वही रूल लगाएंगे, सबसे पहले 1 कर देंगे जहां पर हमें चाहिए, तो यहाँ पर 1 1, तो यहाँ पर इस तरह से एक्सप्रेशन आ गए। अब इसमें पेयर कैसे बनाएंगे, यहाँ पर देखिए ये आप समझिए कि ये जो बॉक्स है, ये जो बॉक्स है इसी के ऊपर रखा हुआ है, इसी बॉक्स के ऊपर। इसका मतलब क्या है कि 13 और 29 एक के पीछे एक है, ठीक है। 13 नंबर और 29 नंबर जो है बॉक्स वो एक के पीछे एक है, ठीक है। मतलब ये पेयर में है, पेयर में, ठीक है। जैसे मैं आपको बता रहा था साइक्लिक होता है, साइक्लिक होता है ये, जैसे 2 से फिर से 0 पे जाएंगे, उसी तरह से अप टू डाउन भी साइक्लिक होता है, इस तरह से भी आपका साइक्लिक होता है और आपका इस तरह से भी साइक्लिक होता है, ठीक है। उसी तरह से आपका बैक में भी साइक्लिक होगा। जैसे 13 29 मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका क्या है, एक के पीछे एक है, इसका मतलब ये एक साइकिल है, पीछे से भी साइकिल है, ठीक है।
तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये थर्टीन और नाइन, ये जो यहाँ पर ब्लॉक है, और ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव, ये पूरा एक ब्लॉक है चार पेयर का, इसमें एक पूरा स्क्वायर बनेगा, इसमें चार आपके नंबर्स आएंगे, ठीक है। कौन कौन से ब्लॉक आएंगे, thirteen, nine, twenty, twenty five, ये एक ब्लॉक है, एक ग्रुप है ये। इसको ऐसे समझिए, ये इस तरह से और यहाँ से ये इस तरह से, ये एक है, ठीक है, ये वन है पूरा। उसी तरह से यहाँ एक ग्रुप मैंने यहाँ बनाया, चार का इधर पूरा, चार का एक ये बनेगा, ठीक हो गया। चार का यहाँ बन सकता है, तो कितने बन रहे हैं, तीन। पहला ये हो गया, सेकंड आपका ये है और थर्ड आपका ये है, ठीक हो गया। ये ग्रुप बने, इनको आप सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले ये देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले ग्रुप वन को लेता हूँ मैं, ये जो पहला आपका ग्रुप है इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हमारी ये कॉलम है और ये वाला कॉलम है, ठीक है, और ये वाली रो है, ये वाली रो है। तो यहाँ पर देखिए इसमें भी सेम रो है, सेम रो है, ठीक है। डब्ल्यू जेड और डब्ल्यू जेड कॉम्प्लीमेंट, तो इसमें से निकल के आएगा डब्ल्यू, इसमें से वो डब्ल्यू निकल के आएगा तो हम डब्ल्यू लिख देंगे, ठीक हो गया। अब इस कॉलम से क्या निकल के आएगा, ये कॉलम, ऊपर जो कॉलम है ये कॉलम और ये कॉलम, जो कॉलम मैं आपको बता रहा हूँ इस कॉलम में से क्या निकल के आया, एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई है, यहाँ पर एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई है, कॉमन क्या है एक्स कॉम्प्लीमेंट, तो एक्स कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। अब इसमें एक और चीज़ आएगी कॉमन, क्योंकि देखिए ये ब्लॉक यहाँ पर यूज हुआ है, ये ब्लॉक पूरा, ये ब्लॉक और ये ब्लॉक, तो इसमें देखिए पी जीरो और पी वन ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, पी जीरो और पी वन, क्योंकि दोनों इस ये जो वन बना है, जो हमारा ग्रुप बना है पहला, वो दोनों ब्लॉक से बनके बना है, एक ये वाला ब्लॉक जिसमें पी जीरो है, एक ये वाला ब्लॉक जिसमें पी वन है, तो यहाँ पर ये पी कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ इतना ही आउटपुट आएगा, ठीक है। अब देखिए ये जो ब्लॉक है ब्लॉक टू, ये एक आउटपुट देगा, ये सिर्फ इसी ब्लॉक में है, पी वाले ब्लॉक में, ठीक है, इसका कोई करस्पॉन्डेंस यहाँ पर नहीं है। अगर मान लीजिए अगर यहाँ पर फाइव में भी होता, सेवन पे भी वन होता और फिफ्टीन में भी वन होता ना, तो यहाँ पर ये चार का ग्रुप और ये चार का ग्रुप, टोटल एट पेयर का ग्रुप बनता, ठीक है। ये समझे, ये स्टार और ये वन वन वन, यहाँ पर भी वन है, ठीक है, one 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 five seven fifteen thirteen, ये जो ब्लॉक है, और twenty one twenty three thirty one और ट्वेंटी नाइन, इनका ब्लॉक का पूरा आठ का ग्रुप बनता एक, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है, पी की वैल्यू क्या हो जाती, हट जाती, निगलेक्ट हो जाती, क्योंकि पी जीरो पी वन को कैंसिल आउट कर देता। लेकिन यहाँ इस केस में जो सेकंड ग्रुप है यहाँ पर ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमारे वन नहीं है, इसके करस्पॉन्डिंग ब्लॉक में, दूसरे वाले ब्लॉक में नहीं है, तो हमारा पी यहाँ पर एग्जिस्ट करेगा, तो यहाँ पर पी हम इसे लिखेंगे, ठीक है। पहला तो पी आ जाएगा क्योंकि इस ब्लॉक में है ये। फिर यहाँ पर कौन कौन सी रो यूज हो रही है, एक ये वाली रो है, ये वाली रो है, कॉलम कौन कौन सी यूज हो रहे हैं, एक ये वाला कॉलम है, एक ये वाला कॉलम है। तो इस रो से क्या निकल के आएगा, जेड निकल के आएगा, तो यहाँ मैं लिखूंगा जेड, और इस कॉलम से क्या निकल के आएगा, वाई निकल के आएगा, तो लिखूंगा वाई, ठीक है। अब हम देख लेते हैं थर्ड ग्रुप से क्या आ रहा है। थर्ड ग्रुप, थर्ड ग्रुप भी सिर्फ इसी ब्लॉक में प्रेजेंट है, देखिए इसी ब्लॉक में, यहाँ पर इस ब्लॉक में प्रेजेंट नहीं है, तो सिर्फ यहाँ से क्या आएगा, पी का कॉम्प्लीमेंट, और सेकंड क्या आएगा, यहाँ पर वन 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 है, इनका चार का एक ग्रुप बन रहा है, मतलब ये रो आ रही है, ये रो आ रही है, और आपका ये वाला कॉलम आ रहा है और ये वाला कॉलम आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर से क्या निकल के आएगा, डब्ल्यू का कॉम्प्लीमेंट, डब्ल्यू का कॉम्प्लीमेंट, और यहाँ से ऊपर से क्या निकल के आएगा कॉलम वाइज, यहाँ पर वाई का कॉम्प्लीमेंट, यहाँ पर आ जाएगा वाई का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। एक और एग्जांपल ले लेते हैं ऐसी। अब इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ पर भी हम पेयर दे देंगे अब, ठीक है। मैंने क्वेश्चन क्या दिया, वन फाइव सेवन थर्टीन फिफ्टीन, यहाँ पर दे रहा हूँ एक, और यहाँ पर, और यहाँ पर देखिए थोड़े नंबर यहाँ पर सेम मार्क है, पहले से कॉपी हमने किया था जो, तो इसको हम यहाँ से हटा लेते हैं पहले। यहाँ पर वन वन बताया मैंने, ठीक है। नंबरिंग करने आपको आ गई है, हम वन वन देख रहे हैं, ठीक है। वन वन देखा मैंने, एक यहाँ पर देखा, वन यहाँ पर है। तो देखिए ग्रुपिंग किस तरह से बनेगी ये देखेंगे। सबसे पहला जो ग्रुप बनेगा, देखिए सबसे पहले एक ये, ये चार का ये और ये चार का एक ग्रुप बनेगा, इन दोनों से मिलके, ठीक है। इन दोनों से क्या बनेगा, मिलके बनेगा। मतलब ये आठ पेयर का ग्रुप है, जिसमें कौन कौन से ब्लॉक हैं। पहला जो ग्रुप बन रहा है ये, ये और ये जो है आपका फर्स्ट ग्रुप है, फर्स्ट ग्रुप दोनों मिलके एक ग्रुप बना रहे हैं, क्योंकि एक के पीछे एक होंगे, तो टोटल आठ पेयर का ग्रुप बनेगा। इसमें कौन कौन से ब्लॉक हैं, पाँच सात तेरह पंद्रह ग्यारह बाईस इकतीस उनतीस, ये आपके पेयर हैं। एक ग्रुप ये बना। सेकंड ग्रुप देखिए, सेकंड ग्रुप में इसमें बना रहा हूँ यहाँ पर रेड पेन से, इन चार का ग्रुप बना दिया मैंने, इन चारों का ग्रुप बन गया। एक दो दूसरा ग्रुप हमारा ये हो गया, तो एक ग्रुप ये हमारा ये बनेगा। देखिए ये एक, ये इसके साथ, ये इधर और इधर, चार पेयर का एक ग्रुप ये बना, ठीक है। इसको नेम दिया मैंने तीन, ये भी तीन ही है, ठीक है, तीन, ये भी तीन, ठीक है, ये चार। अब बच गए ये दो, ये वन बच गया अकेला, ठीक है। तो इसको मैं किसके साथ बना सकता हूँ, चार ग्रुप के साथ। ये ये एक पेयर ये बनेगा, सेकंड ये बनेगा, थर्ड आपका ये बनेगा, ये ये चारों का एक ग्रुप बन गया। अब देखिए ये क्या है, ये चौथा है, ये भी चौथा है, ये आपका चौथा है, ये भी आपका फोर्थ है, ठीक है। एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले पहला ग्रुप का आंसर क्या निकल के आएगा, पहले कॉलम देखूंगा मैं, ये कॉलम है, ये कॉलम है, और यहाँ पर देखिए ये पूरा ब्लॉक और ये पूरा ब्लॉक से मिलके एक बन रहा है, ठीक है, एक फर्स्ट ग्रुप। तो यहाँ पर से क्यू कॉम्प्लीमेंट और क्यू क्या आएगा, एक दूसरे को कट कर देंगे, तो क्या आएगा, सिर्फ कुछ भी नहीं आएगा। देखिए क्यू कॉम्प्लीमेंट और क्यू एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो बचा सिर्फ यहाँ पर जेड। इस रो से क्या आया, जेड आया। कॉलम क्या है, ये वाले, ये वाले कॉलम और ये वाले, ये वाले कॉलम यूज हुए हैं, तो सेम है दोनों में, ठीक है। एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई और X Y, X complement Y और एक्स वाई। तो यहाँ पर से क्या निकल के आएगा, वाई निकल के आ जाएगा, सिर्फ वाई निकल के आया। ये चीज़ समझ में आई आपको। सेकंड ग्रुप से क्या आ रहा है ये देख लेते हैं, और बीच में प्लस का साइन होगा, ठीक है, प्लस इसके बाद भी सेकंड ग्रुप में उसमें भी प्लस होगा, ठीक है, मतलब साथ में एक दिन साथ में लिखे जाएंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो, इसलिए ग्रुप वन ग्रुप टू करके लिखा हूँ। ग्रुप टू क्या है हमारा, ये रेड वाला ग्रुप चार वन जो अठारह तेईस तीस और छब्बीस वाले ब्लॉक में आ रहे हैं हमारे, ठीक है। ये तो ये इनका क्या आ जाएगा, ये देखिए ये सिर्फ इसी ब्लॉक में प्रेजेंट है क्यू वाले में, ठीक है, क्यू जिसमें वन है वहां पर प्रेजेंट है, तो सबसे पहले तो क्यू ही आ जाएगा।
ठीक है। सेकंड क्या आएगा, ये हमारी कॉलम यूज हो रही है इसमें और रो सबके सब यूज हो रही है, तो एक दूसरे को सब कैंसिल आउट कर देंगे, कॉलम कॉलम का आएगा सिर्फ। कॉलम क्या है, एक्स वाई का कॉम्प्लीमेंट है कॉलम, ठीक है। टू का ये आंसर आया, इसमें आगे प्लस होगा, ये साथ में होंगे दोनों। तीसरा क्या है, देखिए तीसरा ये वाले ब्लॉक में भी है और इस वाले ब्लॉक में भी है, क्यू वाले ब्लॉक में भी है, तीनों इसमें ब्लॉक है, ठीक है, दोनों ब्लॉक में है, तो क्यू तो आएगा नहीं, क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या, ये हमारी रो है इस केस में, ठीक है, ये वाली रो हो गई, और कॉलम कौन कौन से हो गए, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, चार कॉलम हो गए। तो यहाँ पर देखिए रो आ गई, तो रो तो हमारी पूरी की पूरी उतर जाएगी, डब्ल्यू का कॉम्प्लीमेंट और जेड का कॉम्प्लीमेंट, वाई का कॉम्प्लीमेंट, वाई का कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, ठीक है, बस इतना ही आएगा। अब देखिए फोर्थ ग्रुप जो है, फोर्थ ग्रुप यहाँ पर सिर्फ इसी ब्लॉक में एग्जिस्ट करता है, इस ब्लॉक में एग्जिस्ट नहीं करता है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या आएगा, क्यू आ जाएगा, और यहाँ पर चार कोने हैं, तो मतलब रो, रो कौन कौन सी यूज हो रही है, रो आपकी ये वाली यूज हो रही है, दूसरी ये वाली यूज हो रही है, कॉलम आपका ये वाला यूज हो रहा है और ये वाला यूज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रो में क्या कॉमन आ रहा है, जेड कॉम्प्लीमेंट, और कॉलम में क्या कॉलम आ रहा है, वाई का कॉम्प्लीमेंट। तो ये आपके चारों को आप ऐड कर देंगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आंसर क्या आ रहा है, Z Y plus Q X Y का complement plus W Z Y का कॉम्प्लीमेंट प्लस क्यू जेड वाई का कॉम्प्लीमेंट, ये आपका आंसर है। तो इसको आप प्रैक्टिस कर लीजिए एक बार, इसके क्वेश्चन आप लगाइए, ठीक है, आपकी बुक में आपको मिल जाएंगे, या सोल्यूशन आपका सही नहीं आता तो पूछ सकते हैं आपने कहाँ पर गलती की, तो हम आपको बताएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.